आज के जो टॉपिक है वो बड़ा इंटरेस्टिंग रहने वाला है। टॉपिक में करना क्या है basically 24 carat gold, 22 carat gold, 18 carat gold, इन सब में डिफरेंस क्या है आपको वो समझाना है। और एंड में जो gold की अगर हम बात कर रहे हैं इसकी बेसिक प्रॉपर्टीज क्या होती है, जैसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन भी आ सकते हैं, वो भी कवर कर लेना है। लेकिन सबसे पहले हम समझते हैं 24 कैरेट गोल्ड, 22 कैरेट गोल्ड, इसमें कौन सा डिफरेंस होता है, ज्वेलरी में कौन सा काम आता है, सही कौन सा होता है, वो सब कुछ हम पहले कवर कर लेते हैं। देखो समझने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप एग्जाम्पल के तौर पे मान के चलो ये व्हाइट बोर्ड जिसमें मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, इसको हमने 24 पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, ठीक है। हमने इसके 24 टुकड़े कर दिए। अब अगर ऐसा होता है कि जो 24 के 24 टुकड़े हैं वो सभी के सभी gold से बने हुए हैं, यानी कि एक भी टुकड़ा अलग नहीं है, सभी 24 टुकड़े gold के ही बने हुए हैं, तो मैं बोलूंगा ये जो gold है मेरे पास या व्हाइट बोर्ड है ये 24 कैरेट का है। थोड़ा बहुत समझ आ रहा है? मतलब पूरा का पूरा gold जो है वो अगर प्योर है, उसमें कोई और मेटल ऐड ही नहीं करा गया है, सिर्फ और सिर्फ वो चीज़ gold की बनी है, तो मैं बोलूंगा वो 24 कैरेट है। तो हमने 24 पार्ट्स में डिवाइड किया होता है जनरली। तो अगर मैं बोलता हूँ कि 24 के 24 पार्ट यहाँ पर जो है वो gold के हैं, तो इसको अगर मैं परसेंटेज में निकालना चाहूंगा, 24 में से 24 पार्ट कट जाएगा, 100% हमारे पास से क्या बन जाएगा, gold बन जाएगा। वैसे 100% होता नहीं, 99.6% आप इसे मान के चलते हो कि 99.6% इसमें gold रहता है। तो पहली प्रॉपर्टी तो आपको 24 कैरेट का मतलब समझ आ गया। दूसरी तरफ आते हैं 22 कैरेट गोल्ड का मतलब क्या है। 22 कैरेट गोल्ड का मतलब है वही 24 जो पार्ट हैं, अब वो 24 के 24 पार्ट gold के नहीं हैं, 24 में से 22 पार्ट gold के हैं। तो मैं यहाँ पे 24 में से कह रहा हूँ 22 पार्ट gold के हैं। जब मैं इसको सॉल्व करना स्टार्ट करूंगा तो जो मेरे पास आंसर आएगा वो क्या आएगा, 91.6%। तो मैं बोलूंगा कि हाँ 22 कैरेट जो gold होता है उसमें जो एक्चुअली सोना होता है या gold मिलाया होता है वो लगभग 91.6% होता है, वो पूरा 100% gold नहीं होता, वो लगभग 92% के आसपास होता है। 91.6% आधा नाम इसी वजह से 22 कैरेट का जो gold है उसे 916 gold के नाम से भी जाना जाता है। तो 916 कहाँ से आ गया आपको समझ आ गया, 22 कैरेट गोल्ड का दूसरा नाम क्या है वो भी समझ आ गया। तो डिफरेंस समझ आ रहा होगा 24 कैरेट गोल्ड और 22 कैरेट गोल्ड में क्या है। अब अगर 91.6% गोल्ड है तो बाकी क्या है, बाकी कुछ अलग से मेटल होते हैं, जैसे जिंक ऐड किया होगा, सिल्वर ऐड किया होगा, हो सकता है किसी में कॉपर भी ऐड किया होगा, तो बाकी अलग तरह के मेटल्स ऐड करके वो पूरा प्रॉपर 24 पार्ट बनाए जाते हैं। उम्मीद करता हूँ समझ आ गया होगा। उसी तरीके से 18 कैरेट गोल्ड की बात करेंगे। अब 24 में से 18 टुकड़े जो हैं वो gold के हैं। जब इसको आप सॉल्व करना स्टार्ट करोगे तो आंसर आपको 75 आ जाएगा। तो आप लोगे 75%, 75% इसमें gold होता है, बाकी दूसरे मेटल होते हैं। तो 75% की वजह से इसे 750 गोल्ड के नाम से भी जाना जाता है। तो ये भी आपको समझ आ गया। अब इसी तरीके से 14 कैरेट गोल्ड है, वो आप कैलकुलेट कर सकते हो, 14 डिवाइड बाय 24 मल्टीप्लाई बाय 100, आपको समझ आएगा 14 कैरेट गोल्ड क्या होता है। तो बेसिक आपको ये तो समझ आ गया इन सभी में डिफरेंस क्या होता है।
अब अगर हम बात करेंगे जो ज्वेलरी के लिए हम यूज करते हैं, क्या वो 24 कैरेट गोल्ड यूज करते हैं? बिल्कुल भी नहीं। गोल्ड की अगर हम बात करेंगे, गोल्ड जो मेटल की अगर हम बात करेंगे, एक तो ये सॉफ्ट है, अगर सॉफ्ट है तो ज्वेलरी में कैसे यूज करोगे, ज्वेलरी तो जल्दी खराब हो जाएगी, वो ज़्यादा टिक ही नहीं पाएगी, तो वहाँ पे 24 कैरेट गोल्ड हम यूज ही नहीं कर सकते ना। तो इसको हम यूज कहाँ पे करते हैं, और साथ ही वेयर टेयर बड़ा होता है इसमें। तो 24 कैरेट के गोल्ड को अगर हम इसकी बात करेंगे, जनरली हम जो कॉइन्स बनाते हैं गोल्ड के उसमें यूज करते हैं, चॉकलेट्स होते हैं, बार वगैरह, वहां पर एक गोल्ड जो है जनरली काम आता है बनाने की, है ना। तो इतना आपको याद करना पड़ेगा। जो ज्वेलरी बनती है वो कौन से कैरेट की बनती है? जनरली जो ज्यादातर ज्वेलरी बनती है वो 22 कैरेट गोल्ड की बनती है। बाकी आप 18 से भी बनाओ जो मर्जी बनाओ, लेकिन 22 कैरेट गोल्ड के जो सबसे बेस्ट मानी जाते हैं। क्यों? क्योंकि 22 कैरेट गोल्ड में 91.6% गोल्ड तो है, लेकिन बाकी जो मेटल्स हैं इन मेटल्स की प्रॉपर्टीज भी उसमें ऐड हो जाती है, जिसके कारण ये थोड़ा हार्ड बन जाता है, लाइफ थोड़ी बढ़ जाती है, शाइनिंग तो रहती है 91.6% की वजह से, लेकिन इसकी ड्यूरेबिलिटी भी बढ़ जाती है, क्योंकि ज्वेलरी आपने जनरली यूज करनी है तो ज़्यादा टिक पाएगी, इसीलिए 22 कैरेट गोल्ड जो है जनरली ज्वेलरी के काम आता है। वैसे 18 कैरेट गोल्ड भी ज्वेलरी के काम आ जाता जाता है, आपके बजट के ऊपर है। सबसे महंगा कौन सा हो जाएगा जिसमें सबसे ज़्यादा सोना है? 24 कैरेट गोल्ड सबसे महंगा, थोड़ा कम सस्ता हो जाएगा, उससे और सस्ता हो जाएगा, इस तरह से चलता जाएगा। तो बेसिक डिफरेंस आपको समझ आ गया है ना। अब दूसरा क्या है, कई बार हम ये कैरेट जो है ना, के, के फॉर कैरेट, ये वाला कैरेट, हम कई बार सी ए आर ए टी बोलते थे, ये कैरेट अलग होता है, ये कैरेट अलग। ये कैरेट वो हो गया जो सोने की प्योरिटी को बता रहा है, कितना प्योर वो है, है ना। आपको समझ, समझा दिया कितना प्योर है, कितने परसेंट प्योर है, उसके लिए हम ये वाला कैरेट यूज करते हैं, के वाला। तो सी ए आर ए टी अमाउंट बताता है कितना मास है। एक कैरेट जो है वो दो सौ एम जी के बराबर होता है, समझ गए। अगर एक कैरेट चीज मेरे पास है, इसका मतलब 200 मिलीग्राम की चीज मेरे पास पड़ी है, ये चीज आपको समझनी पड़ेगी। तो ये पॉइंट भी आपको समझ आएगा सी ए आर ए टी वाले में और के ए आर ए टी वाले में फर्क क्या है, और ये twenty two four, twenty two carat gold, अठारह कैरेट गोल्ड, इसमें डिफरेंस क्या है। ये सब कुछ अगर आपको समझ आ गया तो हम आगे बढ़ते हैं। उससे पहले जीके मेरी जान के नाम से प्लेलिस्ट स्टार्ट कर चुके थे, डे 7 है। अभी इसमें ये डिसाइड करा है कि वो वीडियोस जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काम आएंगी, उसके साथ साथ कुछ ऐसी वीडियोस जो बेसिक जीके आपकी इन्हांस करेंगी वो वाली वीडियोस भी लाता रहूंगा, लेकिन उन वीडियोस में कुछ ना कुछ ऐसा जरूर लाऊंगा जो आपके एग्जाम में भी काम आ जाए। जैसे बेसिक वीडियो थी लेकिन इसमें गोल्ड की प्रॉपर्टीज बताऊंगा जो कि एग्जाम में काम आ सकती हैं। अब गोल्ड की अगर हम बात करेंगे, देखो गोल्ड का जो एटॉमिक सिंबल होता है वो ए यू होता है, है ना। हम बोलेंगे भाई जैसे हाइड्रोजन का एच होता है, है ना, कैल्शियम का सी ए हो जाएगा, नाइट्रोजन का एन होता है। तो गोल्ड का जी क्यों नहीं, गोल्ड का ए यू क्यों होता है? क्योंकि गोल्ड जो है ये ए यू एक लैटिन टर्म है, वहां से लिया गया, उसका aurum, A U R U aurum, इसका मतलब ही गोल्ड होता है, यहाँ से गोल्ड का नाम बनता है। तो जो A you are you aurum आपको देखने को मिल रहा है, इसके दो पहले लेटर लिए गए ए यू, यही होता है गोल्ड का सिंबल, ये आपको समझ आ गया। एटॉमिक नंबर इसका 79 होता है और पीरियोडिक टेबल में कहां पर आता है, ये डी ब्लॉक में आ जाता है। अगर गोल्ड की बात करेंगे, इसे मेल्ट करना चाहोगे, पिघलाना चाहोगे तो 1064 डिग्री सेल्सियस तक आपको जाना पड़ेगा। 100 डिग्री सेल्सियस में नॉर्मल कंडीशंस में पानी बॉयल होता है, तो 1000 डिग्री सेल्सियस तक जाना पड़ेगा लगभग, तब जाके मेल्ट करेगा। और अगर बॉयल करना चाहते हो तो लगभग 3000 डिग्री सेल्सियस तक जाना पड़ेगा।
और अगर हम बात करें, आपको मैंने बता दिया ऑलरेडी gold सॉफ्ट बड़ा होता है, सॉफ्ट होने के साथ साथ ही मैलिएबल भी बड़ा होता है। मैलिएबल मतलब क्या, जैसे एग्जांपल लेके बताता हूँ, 28 से 30 ग्राम का आप सिर्फ सोना ले लो, उसको अगर आप बीट करना स्टार्ट करोगे ना तो आप उससे 300 स्क्वायर फुट तक की शीट बना सकते हो। एक स्क्वायर फुट मतलब समझते हो, एक फुट ये, एक फुट ये, एक फुट ये, एक ये हो गया एक स्क्वायर फुट। तो इस तरह से 300 स्क्वायर फुट तक की आप शीट बना सकते हो सिर्फ 30 ग्राम सोने से, इतना ये मैलिएबल होता है, समझ गए हो। और डक्टाइल भी बड़ा होता है। डक्टाइल के एग्जांपल लेके बताता हूँ, आप सिर्फ एक ग्राम gold ले लो, एक ग्राम gold, उससे आप दो किलोमीटर लंबी तार बना सकते हो, इतना खींच सकते हो, इसको टूटेगा नहीं। तो इतना डक्टाइल भी आपको देखने को मिलता है। तो सॉफ्ट भी बड़ा है, मैलिएबल भी है, डक्टाइल भी है। ये कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। दूसरी बात, gold की डेंसिटी कितनी होती है। जैसे अगर हम बात करेंगे, जैसे एक मीटर क्यूब का मैं कोई बॉक्स ले लेता हूँ, उसमें अगर मैं पानी भरना स्टार्ट करूंगा तो वो कितना आएगा, एक हज़ार किलो उसमें पानी आएगा। अगर वैसे लीटर में बोलते हैं हम, डेंसिटी किलोग्राम पर मीटर के हिसाब से चलते हैं, तभी मैं आपको बता रहा हूँ, एक हज़ार किलो उसमें पानी आ जाएगा। और अगर उसी एक मीटर क्यूब के बॉक्स में अगर मैं gold डालना स्टार्ट कर दूंगा तो वो एक हज़ार नहीं उन्नीस हज़ार तीन सौ आएगा, उन्नीस हज़ार तीन सौ किलो आएगा। यानी कि आप समझ सकते हो पानी के कंपैरिजन में कितना भारी है ये gold की डेंसिटी है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो gold के gold के आपसे डिस्कस कर रहे हैं। बाकी जीके मेरी नाम के नाम से जो प्लेलिस्ट बनी है वहाँ पे जाके बाकी वीडियोस को देख सकते हो। वीडियो अच्छी लगेगी वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर किसी टॉपिक पर, इसी तरह के किसी टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you, जय हिंद।